बिस्मिल्लाइरमान इरहीम नाज़ीन अस्सानाम अलेकूम कैन्वस में डॉक्र कामरान में खुशाम देज दिन चैनल के नाज़ीन के साथ एक नया दिन और एक नया मौदूद नाज़ीन इस वक्त हम मौझूद हैं पास आयना फ्रेंशिप सेंटर में और इधर एक पाकिस्पान के लिए एजाज की बाद एक बड़ी कॉन्फरेंस हो रही है इंटरनेशनल कॉन्फरेंस ओन मेडिकल एडुकेशन जिस नाज़ीन इस वक्त हमें जॉइन किया है वाइस चा प्रोग्राम आई सीमी की भी बात करेंगे लेकिन इससे पहले एक जो सवाल जो अप्सर होता है और मेडिकल एडुकेशन से भी को रिलेटेड है हमारे मुल्क में अब तिभी मेडिकल जामियाद या तिभी जामियाद मेडिकल यूनिवरसिटी मौझूद है और मेडिकल और इसे हम आम जामियाद से कैसे डिस्टिंग्विश करते हैं बिस्मिल्ला रख्मान ररहीम बहुत शुक्रिया कामरान साथ के आपने मुझे इतने बड़े प्रोग्राम में इन्वाइट किया ये मेरे लिए बड़े इजास की बात है आपने चूंके एक ही स्वाल में कई स इस्टिंफॉब्स और बदभलब ये है कि ये काइनात का नाम रख्मिल्ठू चारिय। materia को होती एंदम ही क्या करती है और आपने क में तो ISK ऐनिफ्ला थिएक तक्सीम करती है कि हरकिस ये उनिफ्वश्टि का ये उसका एक Yugoslis चोटा प्रस्पेक्टर है और यूनिवस्टी ने दुनिया की जो सिविलाइजेशन है उसको चेंज किया अगर आप मुटी में चले जाएं तो आप बगदाद की यूनिवस्टीयां देखें वो यूनिवस्टीयां उनकी दुनिया में मशूर थी वह रिसर्च होती थी वहां तो वह दुआ उन कताबों का था जो उन यूनिवस्टीयों में तो यूनिवस्टी का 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 तो यू कि क्या काम है तो मेel काम युनिवस्टी का यह है कि वो युनिवस्टी नॉज क्रियेट करती है और nesseमिनेट करती है यह वो कैसे करती है यह सुर्ददर तीन में डिवाइड़ेड है पहला उसका काम है अधूकेशन किसी भी तहजीब में इंसानियत की आप एवोलिशन देखें तो उसकी जो एजुकेशन ट्रेनिंग और नौलज जब उसका इंपार्ट हुआ तो फिर वो कौमें जो हैं उन्होंने तरक्की की तो मताबकत में दूसी अक्वां से कहीं आगे चलीगे तो जुनिवस्टी का में काम जी है कि उसने एजुकेशन और ट्रेनिंग करनी है काम की या उस पैसे फील्ड की अगर वो मैडिसन की है या वो गलोबल है और फिर उसने ऐसे लोग परड्यूस करने है जिन्हों ने उस फ पर एविडिनस बेस प्रेक्टिस और जो नए ने चैनलिज़ मैडिसन के हूँ वो इन्फरमेशन के हूँ या किसी भी फील्ड के हूँ वो रिचेच्च करेगी और प्रिकलर ली उस मुल्ट के लिए रिचेच्च करेगी जहां की वहां पे अप्लाइड रिसर्च जो डिज प्रिवेंशन होई ये उसका दूसरा बड़ा काम है तीस्रा काम युनिवसिटी व का यह को यह है कि वो जो युनिवस्टी पेशन केugen केर नाट ओर्डनरी पेशन केर जो प्रैमरी सेकंडरी और प्रिश्ली डैवल पर पकीसंस और युनिवस्टी पेशन केर और लिघ। ल जो जूरूर बताये आप नाधिरीन के लिए और हमारे जो डॉक्टर्स के स्मूरे हैं कि यूनिवर्सिटिटी लूपिटी से क्या मुराद है और इसको हम किसी तरह सवीस कर सकते हैं जो दूसरे हमारे हॉस्पिल्स पर हैं है जिन पे रिसर्च की जरूरत होती है या जिन पेशन को एडवांस रिजीज़ होती है उनको एक पेशनाइज़ केर चाहिए होती है जब आप युनिवस्टी हॉस्पिटल ही नहीं बनाएंगे तो रिसर्च कैसे होगी इसलिए ये बड़ा जरूरी है कि हमारे जो युनिवस्टी हैं उनके जो हॉस्पिटल है उनमें अगर सारे नहीं है तो टरिशरी केर से अपग्रेड करक कि उनको रिसर्च हॉस्पिटल का दर्जा दिया जाए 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 कि एविडेंस बेस जो है वो गाम हो और हमें पता चल सके ना सिर्फ तश्वीज बलके जो कहना चाहिए कि इलाज के ने अबबाब बिल्कुल और वो जो है वहां की जो फिकल्टी होगी वहां का जो परफ को टीट कर रहे होंगे जिनके रिसर्च प्रोटोकोल बने है ठीक है और ट्रेनिंग भी नैशली फिर इसकी जो है आम हॉस्पोल के इस बिल्कुल ठीक है अच्छा प्रफेसर उमर साहब आपका एक सबीर सजर्वा और रावर्पिटी मेडिकल कॉलेज साब ने का सफर के इस सफर को आप इस तरहा देखते हैं बस उझ्धी जो है और क्या चेंज़ आई हैं? लेकन जब मैंने इतना बड़ा जर्नी तैय किया उसके साथ मेरी जुम्हेदारियां और मेरे पर वो जुम्हेदारी क्या थी कि जिस मुलक जिस अधारे की वज़ा से मैंने इस क्लाइमिस तो चीफ किया है कि वाइस चांसर के आगे कोई पोस्ट नहीं होती तो फिर मुझे पे किसे करना है जो सबसाइड रेट पे हम पढ़े थोड़ी पीसों से हम पढ़के और फिर इसनी लेवल हमने चीफ किये प्रैक्सिस की है हमारे बच्चे पढ़ गे तो फिर जब पहास कर जब मैं प्रफेसर बना तो मैंने ये फील किया कि अधारे के लिए क्या कांटीबिशन और वो कंटीबिशन ऐसी जुनीक होनी चाहिए जो पहले लोग नहीं कर सकेते हैं या उन्हें मौका नहीं मिला तो अगर वो इसी तरह मैं छोड़के गया अदारा तो फिर यह जो मेरे पे अदारे ने और मुलत का असान है मेरे पे वो पेड़ बैक कैसे होगा इसलिए जो ह अधिनी मैं एड्मिस्टेटर बना तो सारना काम मैंने यह किया कि जो अंडर ग्याजूएटर एजूकेशन थी वो मैंने इंटारली चेंज कर दिया और मैंने इंटेगरेटड मौडलर करीकुलम पर काम करना चाहिए तूड़ेट में सर्च करीकुलम गो डवैल्प किये जो आपने खिर इंपर करेकुलम का आपने अभी लौट का दिकर किया यह बहुत जादा पोपिलर नहीं है हमारे हरे हैं करीकुलम के थे जो Saat को हमें स्ब्रूब निंग dried के रिसर्च करीकुलम के यह को इस यह क dyed दो इसको भी व्येस इन धृड़र क taxi आर्गी और दी Mits Olidhar on लेकिन मैं जब यह एफर्ट कर रहा था पीन चार साल से तो यह हमारी रावल्पंडी मैडिकल यूनिवर्स्टी गौर्वर्मंट ने हमारे पर ट्रस्ट किया कि जी आप दारे को जिससरा चला रहे हैं या आपकी टीम चला रही है इसको अपग्रेड करना चाहिए बलके नमदलल्ला दो और यूनिवर्स्टियां भी निश्टर और फैसलाबाब यूनिवर्स्टी भी इसला मेरी जो जुम्हदारी थी वो बहुत बढ़ गई आर्डिनरी वाइस चांसलर से कि मैंने इसको एक्टिवली ये चाहा था इसमें फिर ये मेरी जुम्हदारी बलती थी कि यूनिवर्स्टी जो है वो कॉलिज से किस तरह डिफिन्ट है जैसे आपने राइटली सौल पूछा तो लोग कहते हैं कि यूनिवर्स्टी है वो मेडिकल कॉलिटी की तरह है तो इस एक हमारे पोस्ट गैजुएट है और एक हमारी फ्रिकल्टी है तो हमने अंडर गैजुएट में पहला पॉब्लक सेक्टर हमारा कॉलज है यूनिवर्स्टी है जिसमें इंटेग्रेटेड मॉडूलर करिकलम बेदिन त्री मन्स नया करिकलम बनाके जो डबली आफमी के से इसको किया जाए इसके रिसोर्स नहीं है और फिर आप उसको देखें कि थर्ड पार्टी ने महारा अंतियान दिया यानि इसका आर्म यूनिन दिया वो यूएचस ने दिया जो एक इल्डी पैंडल यूनिवर्स्टी है और अब उसका सेक्नियर का भी एक्जाम हो गया औ हम भी आमने बनाए तो यह जो एक एफर्ट थी मारी तीम एफर्ट थी इसने हमने प्रूब किया कि हमने इंडर गैजुएट को अपलिफ्ट किया दूसरा साब पोस्ट गैजुएट देखें दो तरह के सिस्टम है पाकिसान में पोस्ट गैजुएट है एक कॉलजा है कि हमारे जो अंडर ग्रैज्ट मेडिकल तूड़न हैं और जब वो ग्रैजवेशन कर जाते हैं तो उनके पास एक से ज्यादा ऑप्शन धोनी था है बबबकुछ उस ही पर मैं आ रहा था तो हमने कहा किया कि जो कॉलेजिस होते हैं यह सारी दुनिया में कॉलेजिस सर्फ पंजाब में जब बन रही तो इसको कहते हैं युनिवस्टी ट्रेनिंग प्रोग्राम और इसका पराना नाम जो था MSMD हमारी युनिवस्टी ने इसको चेंज कर दिया यह स्ट्रिगमा समझा जाता है समझा जाता है कि MSMD का प्रोग्राम स्ट्रेटर नहीं है वेल अमानेटर नहीं है इसके सुपरॉइजर उतने ट्रेंड नहीं है उतना लावल आफ इंट्रेस्ट नहीं है उजली सुपर्वाइजर एक न होते हैं लेकि उनका फाल realization कि उसको मॉनेटरिंग निदाती है CPSP इसको monitor करता है तो हमने इसका नाम रखे है University Residency Program और ये जो University Residency Program है ये अमेरिका का popular आपको पता है कि महाई ये term जीज़ होती है फिर इसे प्रोग्राम का नाम बदलने से नहीं बदल सकता हमने एक reference लेना है कि दुनिया जो है वो post graduate program जो है जो model बनाया accreditation council for graduate medical education और ये मैं बड़े फकर के साथ और अल्ला तला के करम के साथ ये कह रहा हूँ कि हम पहली युनिवर्स्टी है पाकितान में जो accreditation council for graduate medical education का curriculum follow कर रहे है और इस curriculum का नाम है competency based या outcome based कि आपने proactively curriculum में ये define करना है कि एक M जो post graduate है उसको क्या competency required करें ये बहुत देखे जैसे knowledge होता है skills होते है और attitude ये तीन चीज़े हम अगर हम segregate करें तो ये तीन चीज़े होते है knowledge और skills जो है वो काफी आप कर सकते हैं उसे और उसके जो traditional methods है वह बड़ी successful हम ताहते है जान्स करते हैं student की जान्स करते है हमारे रेजिडिन्ट होते हैं लेकि competency based बहराओ ये एक छो है उसकी डिएपन काम उसका हमँ हाया है कि असकी असेस्म talkin' Series! छे कॉमर्पटेंशी है यह जो है पेशन केर यह तो अपको सारा उसकीकॉमर्पटेंसी होनी चाहिए असकी डिटेमिन यह होताओ इसके बाद जाूलच उसको होना चाहिए ठीक är चौछा जो है इंटर्परस्टनल कमनिकेशन पांचमा अर्मी्ट ऑर देया है। फल्पा जो है जो फाके बल्कुल प्रैक्सिस में सब्सक्राइब उते हैं आए से लर्न करते हैं यानि आपका सिस्टम जो है पाकिस्तन का ये जूर जो है फिर्स वर्ल्ड के कताबों से पढ़ते हैं लेकर ये डिफरेंट है जैसे मैंने बताया कि यहां डेंगी है यहां पे बारल अमराज क्रीवर है यहां इंफेक्शन पॉर्टी परसंट है हर मुल्की ब के मताबों को बिल्कुल आपने ठीक है कि इंटरनेशनल स्टैंडर्स को आपने मीड करना है लेकिन बाहराल जो आपका सिस्टम होगा और जो बाहराल आपका करिकुलम होगा और लोकल नीड्स और आपकी नैशनल नीड्स के मताबक डिजाइन होना जाए जी और फिर इसको जो है उसको लाइदा ट्रेनिंग उने चाहिए यह कॉमपेटेंसी बेस्टी पिर इसकी असेस्मेंट के जो है जासे मैं आम तर पर पूछता हूँ कि आप नौलज को सेस्स कर सकते हैं आप सिस्टम बेस लर्निक को कर सकते हैं परफेशनलिजम आप पढ़ाएंगे किस तरह पर प्रेशनलिजम का करिकल्म क्या कре मुझे बतार के कि बिदाने करिकल्म कर सकते हैं और फिर उसको मार्ग किसा देने है क्यो प्रोफेशनिस्म में पास हो इसके जो है ये 360 डिग्री सोर्स जो मुल्टी सोर्स एवैलुएशन है ये उसका प्रोफेशनिस्म आपको तीचे एक जाती निश्यस में मेरी आपसे बात भी और एक दफ़ा और रावल्पिंडी मेडिकल यूनिवरसिटी में जब मेरा विजिट हुआ तो वहां पे आपने इसका एक बकायता मॉनिटरिंग सिस्टम बनाई हुई है और ये छे कॉंपिटेंस इसको कम्प्यूटर पे सारा आपने वो इसको अप्लोड भी किया हुए है हर एक जो हमारे रेजिडेंट है बड़ी अच्छी बात है उसका एक पोर्ट पोलियो ब्लॉग बुक्स होगारा बनी हुए है और ये थ्री सिस्टी डिग्री आप जो करते हैं तो इसमें इससे थ्री सिस्टी डिग्री से आपकी क्या मुराद होती है तो एक यूनिवर्स्टी रेजिडेंट है जो MSMD कर रहा है तो वह उसका एक है को उसने पेशन हिस्टरी किस इसका कमुनिकेशन कैसा था इसका लेवल आप इंटरेस्स कैसा था ये पेशन से बात कैसे करता था ये पिर अपनी नर्से नर्से से ये 6 उसके परफॉर्म है और ये 3 नर्से बहादा रएदा वसरेजिडेंट के बारे में फिलकित है और उसकी average निकाल के उसका score दिया जाता है 100 में से फिर patient के attendant ने उसको assess करना है फिर supervisor ने उसको करना है फिर उसके peer जो उसके करीब जो जो लोग हैं उसके mentorship program ले उसके उसको assess करना है फिर इसने supervisor को भी करना है फिर उसकी ये सारों चीज़ों को एक numerical average निकल लिए और उसने हर सेक्ट में सब्सको से उसका behavior ठीक लिए वो fail हो गया इसका मतलब है उसको समझाया जाएगा कि आपका ये ये चीज़ें नेस्स कमुनिकेशन है भी कि आप पसंद नी किये जा रहे या आप उनसे rude है या आप उनसे रिस्ट्रेक्ट की लेवल से नी तो जब आप उनको ये सिखाते ही नहीं है और ये हमारे ना ही fellowship के curriculum में मजूद है ना किसी और curriculum में ये रावल पिंडी medical university पहरी यूनिवरस्टी है जिसमें इसको अप्लाई किया और ये हर छे मीने बाद फिर हम देखते हैं और जो सवाल है ये सब तो हो जाता है लेकिन हमारे हाँ ये है कि बुनियाद भी डल जाती है और कई दफा प्रोग्रेम स्टार्ट भी हो जाते हैं लेकिन उनकी continuous monitoring नहीं होती है उसकी quality के हवाले से हम जिसे CQI का एक concept है जो कि अब medical education में भी हम ये लफ मकामल है इस्तमाल किया जाता है कि continuous quality improvement तो quality assurance जो है इस हवाले से भी फिर आप काम करें तो ये बहुत जरूरी है क्योंकि हम कहते हैं कि हमारी जो medical university है अलहमदोला है model university है medical की model university है तो हमने इसको क्या किया देखें जो quality assurance है वो किसकी है वो आपके program की है जो university resident program है curriculum है teaching strategy है दूसरा किसकी है कि वो resident की है उसको एक quality resident हम बना रहे है और तीसरा जो है program director है और चौसा प्रोग्राम खुद है हमारा जो quality assurance department है वो चारों चीज़ों को assess करता है six months के बाद इन चारों की एक report बनती है उसकी deficiencies और उसकी sense सामने आती है उन deficiencies पे जो committee है मिलती है वो supervisor को भी advise करती है program director को भी करती है उसकी कताबें आपने देखा कि हमने चाहती होई है उनके objective model बनाए हुए है तो वो एक report generate करती है कि क्या program director का तरीका कार कमजोर है क्या program बजाते खोदे की लीक है या जो trainees है वो कमजोर है और quality के मताबक नहीं हो उन पे फिर एक feedback के मताबक 12-6 मीने बाद उनको डिवर किया जाता है और assess किया जाता है एक तीज मैं research को छोड़ गया हूँ पाकिस्तान में मैं जब university बनी तो मैंने बहुत university में travel किया particularly public sector तो मैंने पूछा कि हमारी जो medical university उनका research model के है सर आपको हरानी होगी कि research model हमारा objective है सब objective कि मैं इस तरह करता हूँ आप कहते हैं इस तरह करता हूँ तो हमने सब 6 मीने लगा के एक research model बनाया university का जिस्तों कहते हैं रावल पिंडी medical university research model ये चार लोगों पे लागू होता है undergraduate पे, postgraduate पे, faculty पे और visitor और international research पे इन चारों के लिए nine steps है वो step के हैं आपको ये सुनके खुशी होगी कि हमने वो पहला step की है फिर research faculty, फिर research lab, फिर community research उसका उसका model ने फिर उसकी clinical research, फिर उसकी basic research फिर उस research को present करने का model वो कहा है कि आपकी undergraduate को undergraduate society बनाई, university resident forum बनाया ये सारा, इन नाइन स्टेप है ये फिर के research एक student है मैंने बताया ना कि उसने लिखना का है तो उस पहले student की research society बनाई, जब उन्हों ने इस लेवल पे आगे paper लिखे खा student का तो article publish नहीं होता तो हम पहली university हैं पाकिसान में जिसका student general निकलता है तो student का अपना editorial board है वो अपनी research करते हैं, उसमें publish करते हैं और international nomini उने supervised करती है लेकिन board उनका अपना है तो इसमें उनके article वहाँ चपेंगे student की conference लाइदा होती है वो अपने paper वहाँ प्रेजेंट करते है रारेमग्यू में, faculty का general लाइदा है faculty उस पे अपने paper लेखती है उसका अपना editorial board है फिर ये सारी research जो है, ये document का हो तो हम बाद ये university हैं जसमें अपनी research directory बनाई है 800 page की directory है जिसमें सारी research खावो कितनी कमजोरी के होना तो उसका एक document है जो हमारे available है website वे में उसमें डाल गए फिर इस research को जो है internationally कैसे link किया जाए तो इंटरनेशन लमन आई है उसका एक research board बनाए वो फिर हर article जो हमारी faculty general में चपता है उसका international reviewer है जिसने graduation रावलपिंडी medical college से की हुए और वो अमेरिका में यूके है एक reviewer international होना ज़रूरी है यह है RMU का model और ये शी तरह implement हो रहा है सर वक्त हुए एक break का नाजरीन हमारे साथ मौजूद है वाइस चांस्टर रावलपिंडी medical university प्रफेसर महमद उमर साथ वक्त हुए एक short break का मिलते हैं एक short break के बाद stay tuned with us welcome back नाजरीन break पर जाने से पहले हम बात करे थे वाइस चांस्टर रावलपिंडी medical university प्रफेसर महमद उमर साथ से अच्छर एक और जो सवाल है और इसका आपने जुद्वी जवाब को जो है मेरे दूसरे सवालों के जवाब में दिया भी रावलपिंडी medical university इसको आपने बताया है university residency program के हवाले से आप काम कर रहे हैं तो आपने कौन से नए disciplines और डिप्लोमा और डिग्रीज जो हैं वो university platform से शुरू कर रहे हैं और इस हवाले से यह भी बताया है कि PhD के हवाले से आपका क्या plan है कि naturally जो terminal degree समझी जाती है research की वो PhD होती है और university किसी भी university में अगर PhD कल से सब रोंग नहीं है और PhD डिग्रीज नहीं करवाई जाती तो वो मेरे ख्याल में उसमें कहीं नहीं कोई कमी मौजूद है देखे जी कामरान साब हमें ये तो credit दें कि हमारी university दो साल सिर्फ है भी कि university का जो एक और function है कि वो courses, diplomas, master और PhD कैसे करें हमें हमारी एक्रिडेशन जो है वो PMDC के पास पहुंची हुई है और वो एक major चीज है कि जो ही है लमदोलिल्ला हमें PMDC की एक्रिडेशन मिलती है तो बहुत आगे जा चुकी होगी ये उनिवर्स्टी लेकन हमने क्या किया कि वो चीजें जिन में हमें PMDC की एक्रिडेशन की जुरूरत नहीं थी छे प्रोग्राम हमने शुरू कर दी और आपको ये जानके खुशी होगी कि हमारा पहला सर्टिटिकेट जो है वो सर्टिकेट इन हेल्फ प्रफेशनल एजुकेशन वो कम्पीट होगया छे मीने का और हमने सर्टिकेट अवार्ड कर दी ये कम्पीट हुआ दूसरा हमारा जो कॉर्स है वो Emergency Foundation Program है Royal College of Emergency Medicine तो Royal College दो साल से इन्होंने अधारे वज़र्व किये और फाइनली उन्होंने हमारे साथ M.O.U. किया जी Emergency Medicine जो है Royal College of Emergency Medicine का Foundation Year Program हम आपके साथ करें ये वान येर का होगा? ये वान येर का प्रोग्राम है इसका सारा करिकुलम जो है Royal College of Emergency Medicine देजाइन किया है इसकी टीटिंग स्ट्रेटिजी, इसके सेस्मेंट और इसके पोर्टल आप दा ट्रेनी जो है कॉंट्रेक्ट सेशन भी करते हैं ट्रेन दर ट्रेनर यानि उसको सुपर्वाइज करते है और पोर्टल जो है वो सुपर्वाइजर का भी उनके पास है Royal College के पास और ट्रेनीज का भी उनके पास है आप देखें कि जो हमारा का सर्टिफिकाइब करते है इस तुरह एक का सर्टिफिकेट फहर कोर्स है नहीं प्रेम्री देखें कि जो मिखंस कि प्रेमरी दिशन के लिए सिर्ज के लिए तीन मिने का शरू किया। यह 60 पे इसमें ट्रेनी हैं प्रेमरी पूसिशन में और जो प्रेमरी पूसिशन का पहला है श्यामी उसमें 30 हैं तो 90 लोगों को जो निवर्स्ती यह मारे पंच डिपलोमे हो गए। छठा प्रोग्रम जो वो हमारा कम्प्रीट हो गया, इन्फेक्शन दिजीज पे हमारा 6 मन्त का जो भी दिसम्बर में शुरू हो रहा है, तो यह नाइन कोर्स मैंने आप तो बताए हैं जिन में से एक कम्प्रीट हो चुक है, चार जो है वो शुरू है और बाकी जो है वो दिसम्बर से पहले प्रफ देंगे, 28 प्रोग्राम जो हैं, वो हमारे MDMS के, यूनिवस्टी के जिसमें Emergency Residency Program, Critical Care Residency Program, Infectious Disease Residency Program, और Dermatology, Nephology, Neurology, यह भी हमने करिक्लम बना के उदर बेजे हुए, जो ही हमें प्रूवल आती है, तो आप देखें के हमारे तो प्रोग्राम सारे इन प्लेस होग अच्छा प्रफेसर अमर्सब जो एक बहुत सवाल है और उसका भी आप से हम जवाब चाहेंगे, कि यूनिवस्टी, Medical University में Allied Health Sciences and Nursing उनका भी एक बहुत तरीनी करदार और रोल होता है, जब हम Health Care System में बात करते हैं, आप देखें के उनका जो तिप्वि निसाब है और प्रेन हमारे साथ मौजूर हैं उनके लिए और नर्सिंग जो है उसके हमाले से भी हमें उसी तरह उनकी मतलिक का ट्रेइनिंग और जो निसाब है उसके काम करने की जुरूरित है कि बाहराल जो हमारी नर्सिज है और हमारा अलाइड है प्रोफेशनल स्काफ है वह बड़ा एक मेहनत और जांस उखानी से पेशेंट केर में दिन राज लगा होता है और हम उनके बगार हेल्थ केर का तस्वर नहीं कर सकते हैं बड़ा इंपारटन्ट कामारा साब में सुवाल उठाए है कि सिर्फ डॉक्टर और स्पेशलिस ट्रेन करने से यल्थ केर तो डिपरी सिस्टम ने बेदर हो सकता है ये तो मल्τι सेक्टोरियल है जी हूलिस्टिक अप्रोच चाहीं है बिल्कुल वो मल्τι सेक्टोरियल में नर ग्रेड कर दिया, दो साल में और अब वहाँ पे पोस्ट एस्ट जो हो रहा है, नस्टिंग कोड वो हो रहा है, और अब उनका मास्टर हम शुरू करने जा रहे हैं, और दो साल हो गए है, और हमारा पहला बैज दो साल का निकल भी गया, यह पोस्ट आर अर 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 बनी हमने स्कूल को अपग्रेड करके कॉलेज कर दिया है अलाइड आल्स साइंसिस का हमारा प्रोग्राम यह पहले चलना था उसमें 100 स्टुडेंट थे यूई उनिवस्टी बनी हमने उसको 140 कर दिया है उसके 6 डिसिप्लिन से अब हम उसको आठ करने जा रहे हैं उसके सारे ज और जो अच्छा करें एक सारे ठीक है आधिकर एडरा नुकर भीम तल्टिश पाकिफान में टिएकांट्टि इंडिटी मोलतना इसके लावा यूनिवस्टी हमारी वड़ी आचा काम करें और जो डिग्री अवार्डिंग इंसाब बनाने के तौर पे रिसर्च के आर्वाद पे उनका भी काम एक तो है, तो आप समझते हैं कि कोई एक फोर्म होना चाहिए जिदर एक बकाइदा फोर्म, वैसे तो आपकी मीटिंग होती रहती हैं, गाये बगाये आप मिलते हैं, लेकि एज़ी सी, पीमडी सी, सी, पी एज़ी और यूनिवर्सिटी के वाइस जांसलर का फोर्म होना चाहिए, जहां पर एक सिनर्जाइज हमें इक दूशे को कर सकें, और एक ही लाइन के साथ, एक यक्सुई के साथ, एक दूशे के साथ चल सकें, और एक फोलिस्टिक मेट्रिक्स बन सकें, मेरा ख़ाल है, इससे जो है, हमारे हेल्ट केर सिस्टम पर बड़े मु एक जो एनों ने बनाया है, नाशनल पाक्ताम मेडिकल डेंटल एक्ड़मिक बोर्ड, नुए जो इसकी बड़ी शिदीद जरूरती, ये सारी चीस के साहथ, इसमें । के चेयर मेंड भी मेंबर है, इसमें सी पी यस पी मेंपर है, इसमें यूनिवस्टिक मेंड種र मेंबर ह है ये basically स्टेंडर्ड सेट करेंगा कि जी हमें जो ट्रेनिंग स्टेंडर्ड्ड हैं जो डिग्री लेवल किस्ट पे देनी है इसके प्यजी प्रोग्रेम के स्टेंडर्ड सेट करेंगा नमबर वान नमबर टू उनको मॉनिटर करेंगा कि वो इस QUALITY की हो रही है क्योंकि मुल् प्राइबेट से हो रहा है इसका बोर्ट ही नहीं था तो मैं इस गौर्मेंट को अप्रिशेट करता हूँ कि यह इजैकली उन्होंने अमेरिकन मॉडल को रेप्लिकेट किया है कि नेशनल पाक्सान मेडिकल डेंटिल एकडेमिक बोर्ड बनागी है और इसमें सारे इस तरह के प्रोवक्शन है हम समच्छते हैं अमेरिकन मॉडल को बिलकुल इसमें रेप्लिकेट करना चाहिए यह बाहराल इसमें चेंजेश की जुरूरत को बनेंगे इसके टी और बनेंगे इसकी वर्किंग का तरीका बने लागए लिए बाहराल कुछ और है उम बाहराल जो डॉक्टर्स हैं वह हैं यहां पर पेशन डॉक्टर रेश्यो जो है वह डिस्प्रोपोस्टेंट है हम दॉक्टर बैसे कि अपने मुल्क के लिए प्रूडूच करते हैं और अमैरिका के लिए जी सर्थ है इसलिए कि यह तो यह रेगुलेटरी बाडी हो तो एक रेगुलेटरी बाड़ी का कर सकेगी और उस स्टेंडर को मॉनिटर कर सकेगी कि वो उसकी क्वालिटी वही हो वो से नीचे गिरे ना आपका प्राइवेट सेक्टर भी आपका कॉलर्ज अफ लिशन सर्जेन भी आपकी यूनिवरस्टियां भी वो एक मिनिमम लेवल स्टेंडर का दूर मेंटेन करें दू अब दूर्ज हम सेलों के साथ एल इसस्तों उनिवरस्टी काम करें और हमें सुपोर्ट भी का रहे हैं अब एक गाइड भी का रहे हैं और खासका अब प्रोफेसर जिवेद अक्रम साब का एक तरीका का रहा है का बहुत अच्छा है कि वह सब को साथ लेके चलते हैं तो वह इनकी टीटिंग स्ट्रेजी जो है 80% एक हो इनके सेस्मेंट के मॉडल जो हो ताके हर युनिवरस्टी अलएदा तरीके से काम ना करें तो मेरी स्टॉंग रिकमेंडिशन है कि इंटर युनिवरस्टी बोर्ट जो है वो गौर्वर्मट लेवल पे सेबलिश होना चाहिए त यह देखा गया है कि और हम जानते हैं कि पाकिस्तान में पेशिंट डॉक्टर रिश्यो इस्प्रोपोर्शन है और आलाइट हेल्प प्रॉफेशनल और नर्सिस्ट की बात करें तो भी उसी तरह जो पेशिंट डॉक्टर रिश्यों की तरह उनका भी अगर प्रोपोर्शन निकाला जाया, रेशो निकाली जाया, तो वो गैर मतनासिब है, तो इस हवाले से ब्रेइन, ब्रेइन तो है, ब्रेइन गें के हमाले से हम क्या कर सकते हैं, ये बड़ी खुशी की बात है, हमारे डॉक्टर्स जो है, उनका लोह पूरी दुनिया मानती है, अमेरिका में देख बरतादिया में देख रहे हैं, आक्रीजा में देख रहे हैं, एक पर ब्रेंगे देख रहे हैं लेकिन यहां के हवाले से आप क्या समझती हैं, आप क्या स्ट्राट़िजी किना सकते हैं, ये प्रेश किया जाते हैं तो कि आप देखें टर्शी केर होस्टरिय है 29 तीस है मेरा फूल पंजाब है जिनको हम कहते हैं तो 29 तीस पे 10 बारक रोड़ अबादी का बोज यह मैं आपको एक बात बता हूं तो यह सर जो डॉक्टर को है यह हमारी स्टेंट है यह हमारा हीमे रसोर्स है यह ह बढ़ाएंगे उनकी क्वालिटी इसकी करेंगे तो फिर यह हमारी इंडस्ट्री होगी फिर आपको स्पार्टन एक्सपोर्ट कितने मर्दी डॉक्टर बाइर जाते रहें आपके डॉक्टर बनेंगे भी तो ज्यादा ना और यह जो डॉक्टर बाइर जाएंगे यह मारे इसकी फार इसचेंज नाएंगे तो हम इसचेंज को बेसिकली यूज नहीं कर रहें इस पर इंवेस्ट नहीं कर रहें तो अगर यह छे यूनिवस्टियां बनी है तो इसका मतलब यह है कि सीपी जो है मुझे एक डेटा नहीं वह एक हजार के करीब लोग पैदा करता है एक इसकी प्रफेशनल तो आपकी नीड जो है वह को पौर फाइट वाजन की है हमारी नीड बहुत जा रहा है तो यह गैप जो है यूनिवस्टियां फिल करेंगी जब यह करेंगी तो बाहर जाएं लोग फुशी की बात है कि मारे अची बात है हमारा मकाम होगी हमारी ने से व जब लेंगे जडरूरत है और इंसेंटिव को बढ़ाने की जडरूरत है बहराल इंसेंटिव बेस अगर जॉब होगी जॉब स्क्रिटीज होंगी और इस तरह के होगे तो यकीनी को और यहां पे भी जुआ जो है डॉक्तर की यह भी प्रेफरेंस होगी देखे सब जैसे इ कि एक मुअनु है कर दो जो सर्विसिस है वह प्राइवेट theme साफिक माडल दुनी की तो आप और हैंसाफ चार्ड देल हैं वह प्राइवेट इसार है मौदी प्राइवी में कवेवू लगी हुई है नियु आस्पिटल में राच पड़ा हुआ है, बेड नी मिलना, एंजियो प्लास्टी की डेट नी मिलनी, एर्सी पी की डेट नी मिलनी, तो आपको कार्ड करते हैं और प्राइवट प्रेनिक पे पे करते हैं और अपना लाच करा लेते हैं, तो आपको इन्वेस्टी नी करना पड़ा कि आप एंजियो प्लास्टी की मिशीन लगाएं हम दो अगों हैं कि ये सिस्टम पूरी तरह फाल हो और पूरी तरह चले भी ठीक है आखरी मिनिट हिसर कोई पैगाम देना चाहें हमारे प्रोग्राम के तुमस्ट सब मेरा जो पैगाम है वो जी है कि मेडिकल एडिकेशन और ट्रेनिंग जो है और यूनिवस्टी जो है ये एक सिवलाइजेशन को चेंज करते हैं ये सोशल चेंज लाती है एकनॉमिकल चेंज लाती है तो यूनिवस्टियों को जामेट भी हम कौईट चांसर भी और हेल्फ केर पूरा सिस्टम भी इसको स्टेंजन करें अगर ये यूनिवस्टियों स्टेंजन होगी तो यहां स्कॉलर प्रोड्यूस होंगे नाट ओनली कैंडीबियस दिग्रियों वाले और एफटीटियस वाले जो इस मौशरे में तबदीजी लाएंगे और ये इंडस्टिय को डवैल्फ करेंगे रिसर्चर जो है और उससे एकनॉमिकल चीएंज आएगी प्रोस्पेरिटी आएगी तो ये वक्त है कि आप यूनिवस्टियों पर मेस्ट किया जाए और इस मौशर कोई जो फूचर जनरेशन है उसको नौलजेबल, स्किनफुल और भाई वैल्यो प्रैक्टिस करने वाला बनाता है बहुत शुक्रिया आपकी सेहत और सलामती के लिए दौा को अपने होस्ट डॉक्टर कामरान भाले को इजाज़त दीजिए अलाहा पेर